ऐसे हैं दोस्तों आप सब और आज में आप लोगों को दिखाने वाला हूँ All New Citron Basalt का बिल्कुली Base Variant U जिसकी Action Room Pricing है 7.99 लाग रुपीज और On Road परे की लगबग 9 लाग 24,000 रुपए के असपस राइपूर में बगए की Contact Details भी मिल जाएंगे डीलर्शिप की दिस्क्रिप्शन में आप लोगों को और यह जो बेस फिरेंट है Citron Basalt का काफी जदा Value for Money वेरेंट है इस प्राइस पॉइंट में आप लोगों को Hatchback and Sedans मिलती है Entry Level उस प्राइस पॉइंट में आप लोगों को वो कलर है जो हलका ग्रे जाशा है और यह वाइट कलर है गाड़ी का अवर रूल कम्वेट लोग आप लोग देख सकते हैं फ्रंट से इससे सबसे पहले आप लोगों को मैं दिखाता हूं फ्रंट से लोग यहां पर All-new Citron Basalt का यू वेरेंट आप यह देख रहे है 7,99,000 रुपए एक्षी रूम प्राइज में काफी जदा वेली फॉर मनी वेरेंट इस सिट्रॉन Basalt का यह बाकि अगर फ्रंट से लोग देखे तो काफी बढ़िया लोग निकल के आता है और सिट्रॉन की जित्ती भी गाडियां उसे काफी दर रिजेंबल करता है था कि C3 Air Cross या C3 से इसका जो फ्रंट से ओवर और लोक रहने वाला है गाड़ी का यहां पर प्यानो ब्लक इंसर्ट दिये गए क्रोम फिनिश की साथ क्रोम टच मिलता है ग्रिल के अंदर और नीशे की तरफ यहां पर मिलती है बिक साइस क्लियर लाएं सेलोजन हैटलाइट भे टर्न इंडिक गेटर बलप और पार्किंग लाइट लाइट लगाने के लिए स्पेस बिक साइडिटर ग्ल बहतर एर इंटेक के लिए और यह गाड़ी का है over or complete side से look Citron की busald का जिस price point में आप लोगो को market में hatchback and sedan मिलती है Entry level वहाँ पर इस price point में आप लोगो को Citron coupe SUV प्रोवाइड कर रहा है गाड़ी के अंदर बागी features से भी गाड़ी loaded मिलती safety features सारे मिल जाते हैं 6 airbags standard मिलते है ABS, EBD, Electronic Stability Control जैसे फीचर्स दिये गए है, रिबर स्पार्किंग सेंसर्स और यहाँ पर स्टील विल मिल जाते हैं आप लोगों को गाड़ी के अंदर जो की रहने वाले हैं 16 इंच के पेंडर में टर्न इंडिगेटर आउटसाइट उवार्बियंस ब्लैक फिनिश में एंड आप लोगों का ब्लैक एंड ए पिलर भी दिया गया है बी पिलर भी आप लोगों को ब्लैक एंड फिनिश में मिल जाता है बाकी डोर हैंडिल ब्लैक फिनिश में प्रॉइट करेगा हैं गाड़ी के अंदर यह गाडी का overall complete look है, proper coupe type design मिलता है गाडी के अंदर यहाँ पर, overall जो इसकी look and feel है देखने वगरा में, जो इसकी presence निकल के आती है गाडी की वो काफी जबरदस्त है, और base variant होने के बाउजूद भी काफी बढ़िया overall look निकल है, complete गाडी लगती है अगर अब इसको बाहर से यह tail lights में भी cuts दिए गए है, बहतर aerodynamics के लिए, 45 liter की fuel tank capacity मिलती है, और base variant लेंगे तो यहाँ पर naturally aspirated 1.2 liter का petrol engine आएगा, जो की 80 horsepower and 150 nm का torque निकाल के देगा, suspension जो है गाडी के लाजवाब मिलते हैं, मतलब undulations में और इसके जो wheels का suspension का travel है, वो काफी जदा बढ़िया मिलता है य यह overall low के पीछे, बाकी roof भी complete design में मिलता है आप लोगों को, पीछे citron की badging, basalt की badging, bumper के lower part आप लोगों को black finish मिलता है, reverse parking sensors, यह गाड़ी का exhaust tail pipe है, नीचे की तरफ right side में, और आए गाड़ी का boot आप लोगों में open करके दिखाता हूँ, तो दोस्तों यहाँ से गाड़ी का boot क अंदर से उपन कर लिया, और यहाँ पर आप लोगों को best in segment 470 liter का boot space मिलता है, और जब गाड़ी अप लेंगे तो आप लोगों को wheel cap मिल जाएंगे, बेस फिरेंट के अंदर, जो कि कई सारी companies नहीं देती है, इस price mount के अंदर, बाकी इसको ठाएंगे तो इसके नीचे आप ल कर सकते हैं, अप लोग जादा लगेज रखने के लिए, और पार्सल ट्रेनी उसके बाद है, हाँ पर space जो है काफी अच्छा मिलता है, कूपे टाइप डिजाइन है, तो विंचिल के साथ, जो है रियर विंचिल के साथ ही बूट ओपन होता है, तो यह सारी जो चीजे काफी इतर प्रेक्टिकल बना देती हैं, सिट्रोन की बसाल्ट को, और खासकर यह जो बेस फेरेंट है गाड़ी का, और देखेंगे, रियर सीट स्पेस की वो कैसा उफर करती है, और टैर के अगर चोड़ाई की बात करें तो आप लोग देख सकते हैं, तो आप लोग देख सकते ह काफी वाइड उपन होता है, गाड़ी का डोर, और ब्लैक फिनिश दी गए यह दोर के अंदर, यहीं से चाइड लोग सिस्टम यहाँ पर प्रवाइट किया गया है, पावर विंडोर नहीं मेलेंगे, मैनवली उपर नीचे अपरेट कर सकते है, विंडो को बॉटर होड़ ब्लैक फिनिश, हाट प्लास्टिक के साथ दोर हैंडेल, और ऐसे कोई दिक्ति हैं, गाड़ी की रियर के सीट, फैबरे का पॉलस्टी में, सीट में अंदर जाने में मतलब बिसिकली में गाड़ी और बाहर आने में, जो उसका एंगल दिया गया है, वो काफी अच्छा है, किसी भी एज की परसंस को कोई दिक्कत नहीं आएगी, बाकी थाट के साथ दोर वगड़ा क्लोज होते हैं, ग्लास ही रहे काफी अच्छे तरीके से यूज के अगमनी ने, और सिक्स से अरबेक्स और इलेक्ट्रोनिक सेबिलिटी कंट्रोल जो बेस वेरियंट से उफर किया कितनी हैं कि और तीन लोग बैठ सकते हैं, रियर की सीट में, थ्री पॉइंट सीट वेल्स प्रोवाइड करेगा हैं, विच आइसो फिफ चैल सीट मांट्स गाड़ी के अंदर, और सीट का जो रिकलाइन अंगल है, वो भी काफी अच्छा मिलता हैं, पर उसमें कोई दिक्क इस गाड़ी को बना देता है, वेली फोर मनी, इस बेस वीरेंड को, और आए अप गाड़ी के ड्राइवार सेट का आप लोगों मैं लोग ओपन करके दिखाता हूं, तो ऐसा को दिखता है, गाड़ी के ड्राइवार सेट का लोग, और ब्लेक फिनिश में हाँ पर डोर दिय तो आप लोगों को जल्ती थकान नहीं होती है, सांती संत फिक्स हेड्रस दिये गए, लेकिन यहाँ पर प्रॉपर आप लोगों को डिजाइन मिलता है, जिससे जो आप लोगों की नैक वेक है, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, गर्दन दरद नहीं करेगी बाकि यह बाकि ऐसी कुछ यहाँ पर दिखता है, इसका कंप्लेट डिजिटल इंस्टूमेंट क्लस्टर, डिजिटल स्पीट, इंजिन कूलेंट टेंपरचर, फ्यू लेवल, ट्रिपे, ट्रिब्य आप लोग अपनी सेट कर सकते हैं गाड़ी के अंदर, और डिस्टेंस टू एमटी यहाँ पर शो हो जाएगा जैसे कि आप लोग को दिखाऊ मैं, पहले तो एवरेज भी शो हो जाएगा गाड़ी का, उसके बाद यहाँ पर डिस्टेंस टू एमटी, मतलब पेट्रोल लाएंगे तो कितने किलोमेटर गाड़ी चल सकती ही वहाँ पर शो हो जाएगा, कई सार यहाँ पर दी गई है, और गाड़ी में अंदर बैठने के बाद दोस्तों बोनट बगर प्रोपर दिखाई देता है, आप लोग देख सकते हैं, तो वह एक अच्छी चीज है गाड़ी के बारे में, बाकी यहाँ पर हैडलाइट के कंट्रोल दिएगा है यहाँ राइट इंदर, मैनुवाली की को इंसर्ट करके आप लोग इगनिशन का अनौफ कर सकते हैं, वहाँ नीचे की तरफ जो आप लोग देख रहे हैं, इस यहाँ से हैडलाइट के लेवल को एड्जस किया जा सकता है मैनुवाली, और इंफोटेन्मेंट या इंफोटेन्मेंट या कि इंफोटेन्मेंट सिस्टम मिल जाएगा ज्यूकि अनौट अपल कर भी सपोर्ट करता है, एंड ड्यूल टोन टेक्चर मिल जाता है, डैश्बोट के अंदर, यहाँ थोड़ी स्पेस दी गई है, एंड मैनुवाल एसी दिया गया है, गाड़ी के अंदर भी थीटर यहाँ पर AC की कूलिंग काफी अच्छी मिलती है, AC एफेक्टिव मिल जाता है, और केविन को काफी अच्छा तरीके से कूल कर देता है, कम समय के अंदर ही, एंड यह ट्वल का चार्जिंग सौकिट, थोड़ी स्पेस, दो कफोलडर, यहाँ सेंटर में भी काफी स्पेस दी गई है और इसका 5-speed का manual transmission, center में handbrake, यहाँ किसी परकार का armrest बगरा नहीं मिलता, और seat की जो thigh support है, front की seats का वो भी काफी अच्छा मिलता है, यह अपर यह एंगल आप लोग देख सकते हैं, हलका सा up की तरफ है, तो वो जो है comfortable चीज बना देता है, front passengers के और big size glove box दिया गया है, गाड गाड़ी के अंदर कर देखा जाये दो, passenger set sunset and driver set sunset दोनी तरफ sunset देए गया है, लेकिन यहाँ पर ticket holder या vanity mirror नहीं मिलता, और उपर की तरफ front के passengers के लिए के वार मिलती, reading light, auto dimming, मतलब जो rear view, IRV में उसको manually adjust, आप लोग एंगल से ही कर सकते हैं, पुरा clip वाला system नहीं मिलता है, बाकी यहाँ पर tutor लगाने के लिए space और चारवी डूर में speakers लगाने के लिए space company प्रोइट कर रही ही गाड़ी के अंदर, जो कि काफी अच्छी चीज है, बाकी आईए अब गाड़ी का bonnet open करके आप लोगों को दिखाता हूँ गाड़ी का engine में, तो यह दूस्तों इसका 1.2 लिटर का naturally aspirated petrol engine 3 cylinder, 45 लिटर की fuel tank capacity देगा है, जो इसमें petrol की capacity मिलेगी, 37 पावर की बात करें, तो 80 horse power निकाल के देगा, और 115 nm का torque, और engine जो है काफी refined मिलता है, 3 cylinder की सबसे, एक और 1.2 लिटर टर्बो पेट्रोन का भी option आता है, गाड़ी के अंदर, डूरा टेक, तो चलिए आप लोगों को कैसा लगा मेरा वीडियो मुझे कमेंट से मताइए, साथ ही मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और बैल आइकन को भी प्रेस कर लिजेगा, ताकि आप लोगों ऐसी वीडियो देख सकें, तो दोस्तों इसी के साथ मिलते ह अगली वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद, जै भारत